Hi guys, my name is Nitish and you welcome to my YouTube channel. इस वीडियो में भी हम लोग अपना Deep Learning प्लेलिस्ट कंटिन्यू करने वाले हैं। आज हम लोग दूसरा ऑप्टिमाइजेशन टेक्निक पढ़ेंगे। लास्ट वीडियो में हमने momentum विद एसजीडी पढ़ा था। आज के वीडियो का टॉपिक है NAG. NAG stands for Nesterov accelerated gradient. ये एक ऑप्टिमाइजेशन टेक्निक है जो momentum के ऊपर एक छोटा सा अपग्रेड लेके बनाया गया है और मोस्टली momentum से अच्छा परफॉर्म करता है। ठीक है, तो आज के वीडियो में मेरा गोल रहेगा कि Nesterov Accelerated Gradient का आपको एक इंट्यूशन देना एनिमेशन के थ्रू और उसके पीछे का मैथमेटिक्स आपको समझाना। ठीक है, और लास्ट में मैं आपको केरास में कैसे इंप्लीमेंट किया जाता है NAG वो भी दिखाने वाला हूँ। ठीक है, तो लेट्स स्टार्ट द वीडियो. तो गाइज एकदम शुरू से अपना डिस्कशन हम लोग स्टार्ट करते हैं। सो Optimizers के बारे में हम लोग अपना डिस्कशन कर रहे हैं। Optimizers क्या होते हैं? Optimizer is basically the algorithm जिसको यूज करके आप अपने वेट्स का सबसे ऑप्टिमम वैल्यू फाइंड करते हो, जिसके लिए आपका लॉस का वैल्यू सबसे मिनिमम होता है। जो सबसे कॉमन Optimizers आप यूज करते हो वो है ग्रेडियंट डिसेंट। ग्रेडियंट डिसेंट में आपने तीन वेरिएशंस पढ़े थे, batch gradient descent, stochastic gradient descent और उसके बाद आपने पढ़ा था मिनी बैच ग्रेडियंट डिसेंट। अब इन Optimizers के बारे में आप अगर एक बात जानना चाहते हो या जानते हो तो वो ये है कि ये थोड़े स्लो होते हैं, जिनकी वजह से न्यूरल नेटवर्क का ट्रेनिंग भी स्लो हो जाता है एंड उसकी वजह से हमें कुछ एडवांस Optimizers की ज़रूरत पड़ी। उनमें से ही एक ऑप्टिमाइजर था momentum, जिसको हमने लास्ट वीडियो में कवर किया। अब आज के वीडियो में मैं आपको एक और इंपॉर्टेंट ऑप्टिमाइजेशन टेक्निक पढ़ाने वाला हूँ, Nesterov Accelerated Gradient. <laughs> बहुत ही डिफिकल्ट नाम है, बट या हम लोग ये टेक्निक पढ़ेंगे। सो, मैं आपको शुरू से कुछ एनिमेशंस दिखाना चाहता हूँ, मैंने ये कोड करके जनरेट किए हैं। जैसे कि ये जो अभी आपके स्क्रीन पर है ना, ये एक सिंपल लीनियर रिग्रेशन प्रॉब्लम है, जहाँ पे आपका cost function is mean squared error, जिसका एरर सरफेस कुछ ऐसा दिखाई देता है थ्री डी में। आ, ये आपको जो स्क्रीन पे दिख रहा है। ठीक है, हमने कोई एक रैंडम पॉइंट से स्टार्ट किया, एक नोटिस कर सकते हो यहाँ पे एम है, यहाँ पे बी है। हम एक रैंडम एम और बी से स्टार्ट कर रहे हैं और हम एक एक करके मिनिमाइज करते हुए नीचे, ये जो रेड पॉइंट दिख रहा है ना आपको, ये रेड पॉइंट है जो सही एम और बी का वैल्यू है, हमें यहाँ तक पहुँचना है। ठीक है, अब बाकी का ग्राफ भी आप देख लो। ये जो ग्राफ है ना, ये इसी थ्री डी ग्राफ का कॉन्टूर प्लॉट है, टू डी में उसका रिप्रेजेंटेशन है। और ये जो ऊपर है ना, ये वो डेटा है हमारा और उसके ऊपर हम ये लीनियर रिग्रेशन लाइन फिट करने की कोशिश कर रहे हैं। इसीलिए आप नोटिस करोगे कि शुरू में ये गलत लाइन दिखाई देगी और फिर धीरे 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 वो डेटा के ऊपर सही से फिट होने लगती है।
अब ये जो बैच ग्रेडियंट डिसेंट है, अगर आप काउंट करो तो यहाँ पे दिख रहा होगा कि लगभग 25 से 30 ईपॉक लग जाते हैं इस डेटा के ऊपर इस एल्गोरिदम को कन्वर्ज करने में, which is kind of slow. और इसीलिए हमें कुछ एडवांस ऑप्टिमाइजेशन टेक्निक्स पढ़ने पड़ते हैं। उनमें से एक जो हमने लास्ट वीडियो में कवर किया था वो है momentum. तो बैच ग्रेडियंट डिसेंट तो आपको समझ में आ गया, मैं आपको momentum दिखाता हूँ which is quite interesting. So हमने डिस्कस किया था momentum के बारे में कि आप पास्ट जो ग्रेडियंट्स होते हैं उसको कंसिडर करते हो इन अ वे कि वो वेलोसिटी का काम करता है, momentum का काम करता है। तो वही चीज आपको यहाँ पे दिखाई देगी, सेम डेटा है, बस मैंने एल्गोरिदम को थोड़ा सा ट्वीक करके momentum इंप्लीमेंट कर दिया, ठीक है। एंड यू वुड नोटिस, अगर मैं आपको शुरू से दिखाऊं तो ये ऐसे बिहेव कर रहा है जैसे पहाड़ी से एक बॉल रोल करके आ रही है और वो क्रॉस करके आ रही है, फिर वापस जा रही है ऊपर, फिर नीचे आ रही है, घूम रही है, और इवेंचुअली जब वो स्टेबल हो जाती है तब जाकर के वो minima पे पहुँच रही है, ठीक है। ये सेम चीज आपको कॉन्टूर प्लॉट में भी दिखाई दे रहा होगा और आपको यहाँ भी दिखाई देगा। ये जो लाइन वाला आपका कर्व है, यू कैन सी ये क्रॉस करके दूसरे डायरेक्शन में चला गया लाइन, फिर वापस आया, फिर से क्रॉस किया, फिर वापस आया, और वो ऑसिलेशंस छोटे होते जाएँगे और इवेंचुअली आप सही लाइन पे पहुँच जाते हो, ठीक है। अब आप बोलोगे यार ये तो पिछले वाले के कंपैरिजन में ज्यादा स्लो है, बिकॉज यहाँ पे minima में पहुँचने पे अराउंड 50 ईपॉक्स लग जा रहे हैं। तो देखो momentum को थोड़ा इंटेलिजेंटली आपको यूज करना पड़ता है। यहाँ पे एक फैक्टर होता है डीके फैक्टर, जो बीटा मैंने आपको पढ़ाया था लास्ट वीडियो में, मैंने उसका वैल्यू अभी 0.9 सेट करके रखा है। 0.9 का मतलब है कि मैं पुरानी वेलोसिटीज को बहुत ज्यादा वैल्यू कर रहा हूँ, जिसकी वजह से क्या हो रहा है कि अगर मेरी स्पीड ज्यादा है तो मैं क्रॉस करके आगे निकल जा रहा हूँ, ठीक है। तो आप इस डीके फैक्टर को मैनिपुलेट कर सकते हो, मैं आपको थोड़ी देर में दिखाऊँगा। momentum की अच्छी बात यह है कि आप नोटिस करना कि आपने शुरू का जो रास्ता है, बहुत दूर वाला जो रास्ता है, वो आपने बहुत जल्दी कवर किया। Let me show it to you, देखना एक बार। आप minima तक बहुत तेजी से पहुँच जा रहे हो, लाइक विद इन 3-4 ईपॉक्स में, जबकि यहाँ पर आपको minima तक पहुँचने में देखो कितना ईपॉक्स लग रहा है, 4 5 6 7 8 9 10 11, मतलब कुछ 15 ईपॉक्स में आप minima की प्रॉक्सिमिटी में पहुँच रहे हो। यहाँ पे नोटिस करना कितनी तेजी से आ रहे हो आप, ये देखो विद इन 3 ईपॉक्स आप minima को क्रॉस कर चुके हो। तो यही सबसे बड़ा पावर है। तो मैंने क्या किया, मैंने डीके फैक्टर को धीरे धीरे घटाया। जैसे ये है डीके फैक्टर 0.8, नोटिस करना यहाँ भी आप तेजी से पहुँचे, बट सिंस अब मैं पुरानी वेलोसिटीज को थोड़ा कम वैल्यू दे रहा हूँ तो मेरे जो ऑसिलेशंस हैं वो भी थोड़े से रिड्यूस हो जाते हैं। ये देखो।
Can you see reduce हो गए, हम थर्टी ईपॉक के अराउंड पहुंच गए, जहां पे हमें पहले फिफ्टी लग रहा था। ये देखो इसमें हमें अराउंड फिफ्टी लग रहा था। सी बहुत ऊपर तक जा रहे हो, यहाँ पे आप उतना ऊपर नहीं जा रहे, देखो आप यहीं पे रुक जाओगे। See in comparison to this. I hope आपको समझ में आ रहा है कि डी के फैक्टर को बढ़ाने घटाने से क्या हो रहा है। तो मैंने क्या किया, डी के फैक्टर को पॉइंट फाइव किया। ये देखो डी के फैक्टर को पॉइंट फाइव करने से क्या हो रहा है, ये देखो विद इन टेन ईपॉक्स मैं minima तक पहुंच गया। ठीक है, now this decay factor along with momentum is much faster than batch gradient descent, जो बीस पच्चीस ईपॉक्स ले रहा है, ये सिर्फ थर्टी एट थर्टी नाइन ईपॉक्स ले रहा है। ठीक है, तो I hope आपको ये डेमोन्स्ट्रेशन समझ में आया। ये ऑल्दो मैंने आपको लास्ट वीडियो में भी समझाया था कि momentum क्या करता है। अब momentum का एक बड़ा प्रॉब्लम शायद आपको ऑलरेडी दिख भी रहा होगा। Momentum का एक बड़ा प्रॉब्लम है इसके ऑसिलेशंस। सो ये तो डेटा थोड़ा सिंपल था, तो आपने डीके फैक्टर को रिड्यूस करके कंट्रोल कर लिया, बट कई बार क्या होगा कि एक नॉन कॉन्वेक्स ऑप्टिमाइजेशन प्रॉब्लम में, ये एक कॉन्वेक्स ऑप्टिमाइजेशन प्रॉब्लम है, बट एक नॉन कॉन्वेक्स ऑप्टिमाइजेशन प्रॉब्लम जो थोड़ा कि जो थोड़ा कॉम्प्लेक्स होता है, उसमें आपको ये ऑसिलेशंस परेशान करते हैं और ज्यादा टाइम लगता है आपके मॉडल को minima तक पहुंचने में, कन्वर्जेंस होने में। तो उसी का एक सॉल्यूशन निकाला गया जिसको हम NAG बोलते हैं, Nesterov Accelerated Gradient. वो मैं आपको दिखाता हूं और उसका ग्राफ ये देखो, ये रहा। ये सेम डीके फैक्टर पे आप नोटिस करो कि ये ऑसिलेशंस कम हो रहे हैं। ये देखो यहाँ पे कितने ऑसिलेशंस हो रहे थे, ये देखो ये ऑसिलेशंस बहुत ज्यादा हैं, बट जब आप NAG अप्लाई कर रहे हो you would see बहुत ही कम ऑसिलेशंस हो रहे हैं। ठीक है, इसका मतलब अगर आप डीके फैक्टर को और कंट्रोल करोगे तो आप और ज्यादा जल्दी अपने minima तक पहुंच सकते हो। तो अगर मैं समराइज करूं वीडियो की शुरुआत में ही कि NAG क्या है, NAG बेसिकली momentum टेक्निक को ही इंप्लीमेंट करने का तरीका है, बट एक इंप्रूवमेंट होता है यहाँ पे कि आपके ऑसिलेशंस को आप डैम्प कर देते हो। डैम्प करने का मतलब रिड्यूस कर देते हो। ठीक है, कैसे करते हो ये मैं आपको दिखाऊंगा मैथमेटिकली, और फिर मैं आपको उसका Geometric Intuition भी दूंगा।
अब जो Nesterov Accelerated Gradient optimization technique है उसका मैथ्स एक्चुअली बहुत सिंपल है अगर आपको momentum के पीछे का मैथ्स पता है, क्योंकि NAG में आप बस एक छोटा सा मैथमेटिकल ट्वीक करते हो momentum ऑप्टिमाइजेशन टेक्निक में और आपको NAG ऑप्टिमाइजेशन टेक्निक मिल जाता है। सो मैं पहले आपके साथ एक बार momentum के बारे में डिस्कशन करूँगा और फिर मैं आपको NAG के बारे में बताऊँगा। सो, अगर आपको याद होगा तो momentum विथ एसजीडी में आपका जो अपडेट रूल होता है वो ये होता है, आपका अगला वेट होता है पुराना weight minus the velocity term, ठीक है। और वेलोसिटी टर्म का फॉर्मूला ये होता है beta times velocity at T minus one plus learning rate of the derivative of loss function with respect to W at time T, ठीक है। अब देखो इसका मैथमेटिकल इंट्यूशन एक बार लेते हैं। अगर आप इसको यहाँ पे फिल करो तो आपको क्या मिल रहा है, आपको मिलेगा कि नया वेट का वैल्यू विल बी पुराना weight minus this entire thing, right. इसका मतलब ये हुआ कि आप जो अपडेट ले रहे हो अपने वेट में वो दो फॉर्म्स में आ रहा है, एक इस टर्म के फॉर्म में और एक इस टर्म के फॉर्म में, ठीक है। अब सोचो जो आपका पुराना ग्रेडियंट डिसेंट होता था उसका फॉर्मूला ये होता था, ये पुराना ग्रेडियंट डिसेंट है, तो वहाँ पे जो अपडेट आता था वो सिर्फ एक चीज़ की वजह से आता था, इस, अ, ग्रेडियंट की वजह से। यहाँ पर ये ग्रेडियंट की वजह से भी आ रहा है और इस टर्म की वजह से भी आ रहा है। इसका मतलब अगर आप विजुअली देखना चाहते हो तो मान लो अगर ये आपका लॉस फंक्शन है और ये आपका डब्ल्यू है, तो अगर आप यहाँ पर हो तो आप कहाँ पे पहुँचोगे, ये टर्म आपको ये चीज़ बता रहा है। बट अब आप यहाँ से कहाँ पे पहुँचोगे, momentum में ये टर्म दो चीज़ें डिसाइड कर रही हैं, एक आपका पास्ट वेलोसिटी और एक ग्रेडियंट एट दैट पॉइंट। मतलब इसका ये हुआ कि आप अगर यहाँ पर हो तो आप थोड़े लंबे जंप लोगे बिकॉज इसमें दो कंपोनेंट्स हैं, एक अभी तक की वेलोसिटी का पुश मिल रहा है आपको और एक इस जगह पे जो आपका ग्रेडियंट है उसके नेगेटिव डायरेक्शन में आप मूव करोगे। तो यही यहाँ पर बताया जा रहा है कि आप दो चीज़ों से मिला करके अपना अपडेट बना रहे हो, इसीलिए आप थोड़ा फास्टर इस डायरेक्शन में मूव करते हो, ठीक है। तो ये हुआ momentum का मैथमेटिकल इंट्यूशन।
अब इसी में एक छोटा सा मैथमेटिकल ट्वीक अगर आप करो तो आपको नेस्टर, Nesterov Accelerated Gradient का मैथमेटिकल फॉर्मुलेशन मिल जाता है। ठीक है, देखो NAG में बस एक ही बात अलग होती है momentum से, और वो ये कि ये जो ग्रेडियंट वाला अपडेट है ये किस पोजीशन पे कैलकुलेट होगा। That's it. मैं आपको एक बार समझाने की कोशिश करता हूँ। सो momentum में होता क्या है कि आप मान लो यहाँ से यहाँ पहुँचे, यहाँ से यहाँ पहुँचे, अब यहाँ से नेक्स्ट कहाँ पे जाओगे ये दो बातों पे डिपेंड कर रहा है। फर्स्ट आपका हिस्ट्री ऑफ वेलोसिटी पे, which is this term, ये जो टर्म है इस पे डिपेंड कर रहा है, और दूसरा डिपेंड कर रहा है, uh, gradient at that point, gradient at that point, इस पॉइंट पे ग्रेडियंट कहाँ पे भेज रहा है आपको। सो, आपने यहाँ पे पास्ट वेलोसिटीज का momentum निकाला और आपने स्लोप निकाला इस पॉइंट पे, और वही आपका अपडेट हो जाता है। बट आप Nesterov Accelerated Gradient में क्या करते हो, ध्यान से देखना कि मान लो आप यहाँ से यहाँ से यहाँ पहुँचे और यहाँ से यहाँ पहुँचे, और अब आपको डिसाइड करना है कि नेक्स्ट आप कहाँ पे जाओगे। तो आप क्या करते हो, आप एक साथ ये दोनों चीज़ें कैलकुलेट नहीं करते, आप पहले momentum टर्म अप्लाई कर देते हो। सो आपने momentum टर्म अप्लाई कर दिया तो आप यहाँ पे पहुँच गए। अब आप इस जगह पे ग्रेडियंट कैलकुलेट करते हो और फिर आप उसके हिसाब से आगे या फिर अगर पीछे जाना हो तो पीछे जाते हो। That's the only difference. फिर से समझ लो एक बार, momentum में किसी भी पॉइंट के बाद कहाँ जाना है ये जानने के लिए आपको दो कैलकुलेशंस करने हैं, पहला momentum का और दूसरा उस पॉइंट का ग्रेडियंट का, और दोनों का जंप आप एक साथ लेते हो। NAG में बस एक छोटा सा डिफरेंस आ जाता है कि आप पहले momentum वाला जंप ले लेते हो और फिर जहाँ पहुँचते हो उस जगह पे ग्रेडियंट कैलकुलेट करते हो और फिर उसके हिसाब से और जंप लेते हो। That's it, that's the only difference. और इसी डिफरेंस की वजह से NAG बेटर परफॉर्म करता है। मैं आपको समझा दूँगा ऐसा क्यों होता है, बट पहले एक बार मैथमेटिकल फॉर्मुलेशन देख लेते हैं। सो मैथमेटिकल फॉर्मुलेशन बहुत सिंपल है। आप क्या करते हो, आप सबसे पहले ये जगह निकालने की कोशिश करते हो कि momentum वाले जंप से आप कहाँ पहुंचोगे। इसको बोला जाता है लुक अहेड टर्म।
लिटरेचर में। सो, आप क्या कर रहे हो, आप निकाल रहे हो डब्ल्यू लुक अहेड, और ये होता क्या है, जो आपका अभी वाला डब्ल्यू है, ये वाला जो डब्ल्यू है minus the beta times V T minus one, basically आपका अभी तक का momentum, ठीक है। फिर आप क्या करते हो, आप वी टी निकालते हो। वी टी क्या है, beta V T minus one plus learning rate times the gradient at time look ahead, ठीक है। अब जो ग्रेडियंट आप कैलकुलेट कर रहे हो वो इस पॉइंट पे कैलकुलेट कर रहे हो, ना कि इस पॉइंट पे, ठीक है। और फाइनली आपका अपडेट रूल हो जाएगा ये। I hope आपको ये बात समझ में आ रही है, ठीक है। आपने सबसे पहले क्या निकाला, आप यहाँ पे थे, इस जगह पे थे आप, इस जगह पे आपने सबसे पहले लुक अहेड वाला आ, ये वैल्यू निकाला, ये वाला, कैसे, momentum टर्म अपडेट किया, ठीक है। उसके बाद आप जब इस जगह पे पहुंच गए तो यहां से आपने फिर स्लोप निकाला जो कि ये रहा। तो आप इस अपडेट को, आप इस टर्म को अगर रिप्लेस कर दो इस इक्वेशन से, तो ये बेसिकली बन जा रहा है W T minus W look ahead plus gradient at look ahead, ठीक है। ये क्या है, ये है इतना डिस्टेंस प्लस अब यहां पे जहां पे आप पहुंचे इस जगह पे जो स्लोप है ये हो गया आपका टोटल अपडेट, और वही अपडेट आप पुराने वाली जगह से कर रहे हो। मतलब इतना डिफिकल्ट कुछ है नहीं, आप एक बार वीडियो को पॉज करके बस समझ लो। momentum में आप जिस जगह पे होते हो उसी जगह पे दोनों चीजें एक साथ अप्लाई करते हो, momentum भी करंट ग्रेडियंट भी। Nesterov Accelerated Gradient में आप क्या करते हो, पहले लुक अहेड पॉइंट निकालते हो सिर्फ momentum अप्लाई करके, फिर आप जहां पहुंचे वहां पे ग्रेडियंट निकालते हो और फिर ग्रेडियंट का मूवमेंट लेते हो। That's it, बस यही डिफरेंस है। और ये रहा आपका इक्वेशन। अब मैं आपको समझाने की कोशिश करता हूं कि ऑसिलेशंस को रिड्यूस कैसे कर देता है ये छोटा सा ट्रिक। तो चलो गाइज, एक बार momentum और NAG दोनों का side by side geometric intuition देखते हैं ताकि आपको क्लैरिटी मिल जाए। सो, मान लो ये अपना एरर सरफेस है, This is W and this is the loss. हमारा ऑब्जेक्टिव है कि हम कहीं रैंडमली इनिशियलाइज करेंगे किसी एक W वैल्यू के लिए, लेट्स कॉल इट W naught, और हमें इस वैल्यू तक पहुंचना है बिकॉज ये minima है, यहीं पर हमारा जो लॉस है वो मिनिमम है। ठीक है, तो होगा क्या, बहुत सिंपल है। हर पॉइंट पे आप दो चीज़ें कैलकुलेट करोगे। हम बाय द वे momentum की बात कर रहे हैं अभी। At every point you will calculate two things. First, uh, the momentum and second gradient. तो शुरू में तो जब आप स्टार्ट कर रहे हो momentum ज़ीरो होगा। ग्रेडियंट अगर आप इस पॉइंट पे बात करो तो हमें क्या करना होता है, हमें नेगेटिव ऑफ द ग्रेडियंट या फिर आप इसको स्लोप बोल सकते हो, उस डायरेक्शन में जाना होता है। तो इस पॉइंट पे जो स्लोप है वो नेगेटिव है। नेगेटिव क्यों है? क्योंकि अगर आप वेट को बढ़ाओगे तो लॉस डिक्रीज कर रहा है, तो स्लोप नेगेटिव है। तो हम नेगेटिव ऑफ द स्लोप के डायरेक्शन में जाएंगे, विच इज़ पॉजिटिव। ठीक है, तो हम बेसिकली इस डायरेक्शन में मूव करेंगे, इस डायरेक्शन में। तो मान लो हम यहाँ पे आ गए। ठीक है, अब फिर से हम क्या कर रहे हैं, इस पॉइंट पे हम momentum टर्म कैलकुलेट करेंगे जो कि थोड़ा सा आएगा कुछ, सिंस हम इस डायरेक्शन में मूव कर रहे हैं तो momentum टर्म भी हमें इसी डायरेक्शन में पुश करेगा। इस पॉइंट पे भी जो ग्रेडियंट है वो नेगेटिव है तो हम पॉजिटिव डायरेक्शन में मूव करेंगे। तो हम जंप लेकर के मान लो हम यहाँ आ गए। अब इस पॉइंट पे हम फिर से momentum कैलकुलेट करेंगे, सिंस अब ऑलरेडी हम दो तीन बार पॉजिटिव डायरेक्शन में आ चुके हैं तो इस डायरेक्शन में एक momentum बिल्ड हो रहा है जो हमें और दूर तक धक्का मारेगा। अभी भी हमारा जो ग्रेडियंट है वो पॉजिटिव है, नेगेटिव है, तो अपडेट पॉजिटिव होगा। मान लो हम यहाँ पहुँच गए। अब यहाँ पे क्या होगा, फिर से हम momentum कैलकुलेट करेंगे और हम साथ ही साथ ग्रेडियंट भी कैलकुलेट करेंगे और दोनों हमें पॉजिटिव डायरेक्शन में भेजेगा। तो मान लो momentum का धक्के से हम यहाँ पहुँच रहे थे इस जगह पे, ठीक है, और ग्रेडियंट के धक्के से हम थोड़ा सा और आगे चले गए इस जगह पे, इस जगह पे हम पहुँच गए, लेट्स कॉल इट डब्ल्यू टेम्प। ठीक है, यहाँ पर हो आप। अब इस जगह पे आप फिर से क्या करोगे, आप momentum कैलकुलेट करोगे। momentum आपको क्या करेगा, पॉजिटिव डायरेक्शन में ही भेजेगा, इस डायरेक्शन में ही भेजेगा। और इस पॉइंट पे स्लोप कैसा है, नेगेटिव पॉजिटिव है, तो आप उसके उल्टे डायरेक्शन में जाओगे, मतलब नेगेटिव। तो अब यहाँ पे फर्स्ट टाइम क्या हो रहा है कि momentum आपको इस डायरेक्शन में भेज रहा है, बट आपका ग्रेडियंट आपको इस डायरेक्शन में भेज रहा है। बट सिंस momentum का टर्म डोमिनेट कर जाएगा और ये छोटा रह जाएगा, तो आप हल्का सा इस डायरेक्शन में और जाओगे। फिर थोड़ी देर के बाद फिर से momentum निकालोगे इस पोजीशन पे। इस पोजीशन पे भी momentum अगर काइंड ऑफ डोमिनेट कर गया ग्रेडियंट को, तो फिर से आप हल्का सा आगे बढ़ जाओगे।
अब इस पॉइंट पे आते आते क्या हो रहा है कि अब आपका momentum सिंस पिछले कुछ पॉइंट्स का नेगेटिव हो रहा है, तो अब आप momentum भी आपको पीछे भेजेगा और ग्रेडियंट भी आपको पीछे भेजेगा, तो आप पीछे आने लग जाओगे। तो फिर आप इस तरीके से ऑसिलेट करते करते इवेंचुअली यहाँ पे रुक जाते हो। That is how momentum works. ठीक है, तो हुआ क्या, आप इधर से स्टार्ट किए, आपने ये, ये यहाँ पे रुकना था, इस जगह पे रुकना था, ये मिनिमम पे आपको रुकना था, बट आप आगे चले गए, overshoot करके यू टर्न लिया, वापस आए, छोटा यू टर्न लिया, वापस आए, और छोटा और छोटा, और इवेंचुअली आप रुक गए। That is how momentum works. ठीक है, now let's discuss कि क्या होता है जब आप Nesterov Accelerated Gradient अप्लाई करते हो। मैं सेम एरर सरफेस बना रहा हूं, ये है W, ये है लॉस और ये रहा हमारा एरर सरफेस। ठीक है, अब इस बार क्या होगा, आप यहां से स्टार्ट करोगे, फिर से आप दो चीज़ें कैलकुलेट करोगे, momentum, यहां पे आपको पहुंचना है, आप momentum कैलकुलेट करोगे और आप स्लोप कैलकुलेट करोगे। Momentum शुरू में ज़ीरो होगा, तो मान लो आप यहाँ पहुँच गए इस जगह पे, यहाँ पे थोड़ा momentum बिल्ड हुआ, मान लो आप यहाँ पहुँच गए। ठीक है, अब यहाँ पर मान लो आप जब इस पॉइंट पे हो तो क्या हो रहा है, देखो ध्यान से। यहाँ पर मान लो आप इस पॉइंट पे हो, अब इस जगह पे क्या होगा कि आप, मैंने जैसा आपको पहले बताया कि आप दोनों चीज़ें साथ में नहीं करते, आप पहले momentum निकालोगे। ठीक है, तो आपने सिर्फ momentum निकाला तो आप इस जगह पे पहुंचते, यही है आपका लुक अहेड पॉइंट। ठीक है, अब इस जगह पे आपने ग्रेडियंट निकाला which is in this direction, तो होगा क्या कि आप जहां पे momentum में क्या हो रहा था कि आप यहां से और आगे यहां पहुंच रहे थे, अब इस जगह पे जो ग्रेडियंट है वो उल्टे डायरेक्शन में है, जिसकी वजह से आप थोड़ा पीछे आ जाओगे और आप यहां पे आके रुकोगे। I hope आपको समझ में आ रहा है। यहाँ पे हमने क्या किया था, यहाँ पे हमने दोनों चीज़ें साथ में निकाली थी, तो हमने यहाँ पहुँचे थे हम momentum के हिसाब से और यहाँ पहुँचे थे ग्रेडियंट के हिसाब से। बट यहाँ पे हमने क्या किया, हमने पहले ये लुक अहेड पॉइंट निकाला momentum यूज़ करके, और फिर अब इस पॉइंट पे जब ग्रेडियंट निकाला तो वो उल्टे डायरेक्शन में था, इसलिए हम यहाँ पे आके रुके। ठीक है, सो जो हम momentum में यहाँ रुकने वाले थे वो हम यहाँ पे रुके। तो आप ऐसा बोल सकते हो कि यहाँ से जब आप निकले तो आपने छोटा यू टर्न लिया, फिर इस डायरेक्शन में भी छोटा, और आप आ गए सही जगह पे।
That's the main difference. यही आपका Geometric Intuition है Nesterov Accelerated Gradient का, कि आप पहले से पता कर लेते हो कि आगे क्या होने वाला है और आप उस हिसाब से अपना डिसीजन मेकिंग कर रहे हो। ठीक है, ये पॉइंट वाला एग्जाम्पल अगर आपको याद रहेगा तो आप किसी के भी सामने Nesterov Accelerated Gradient एक्सप्लेन कर पाओगे।
एक चीज़ और डिस्कस करते हैं कि Nesterov Accelerated Gradient जो है NAG, क्या इस टेक्निक का कोई डिसएडवांटेज है? The answer is yes, एक डिसएडवांटेज है। सो uh, अभी तक हमने जितना पढ़ा आपको ये तो समझ में आ गया कि NAG करता क्या है कि ऑसिलेशंस जो होते हैं momentum में उनको डैम्पन कर देता है। अब इससे क्या हो सकता है कि आप लोकल minima में फंस के रह सकते हो। इमेजिन करो आप इस तरीके का एक एरर सरफेस है टू डी में, तो होगा क्या कि आपका बॉल यहाँ से रोल करता है और momentum में क्या होता है कि हो सकता है कि उसके पास इतना momentum हो कि इसको क्रॉस करके इधर आ जाए। बट NAG में आप क्या कर रहे हो कि इसका जो momentum है उसको आप काइंड ऑफ डैम्पन कर रहे हो, तो होगा क्या कि वो उतना ऊपर का momentum गेन ही नहीं करेगा और यहीं पे ऑसिलेट करके यहाँ पे आके फंस जाएगा। तो this is one potential problem जो कुछ डेटा सेट्स में आपको देखने को मिल सकता है। आ, उस केस में फिर हमें और दूसरे Optimizers यूज़ करने पड़ते हैं, but this is the biggest disadvantage of NAG. So video ख़त्म करने के पहले एक इंपॉर्टेंट चीज़ और देख लेते हैं। Momentum वाले वीडियो में मैं आपको बताना भूल गया कि केरास में कैसे इम्प्लीमेंट किया जाता है momentum को। तो इस वीडियो में मैं आपको दोनों बता रहा हूँ, momentum को कैसे इम्प्लीमेंट करना है और Nesterov Accelerated Gradient को कैसे इम्प्लीमेंट करना है। केरास ने बहुत सिंपली इम्प्लीमेंट किया है। uh, आपके पास एक एस जी डी क्लास होती है uh, जो आप स्टोकैस्टिक ग्रेडियंट डिसेंट या फिर नॉर्मल ग्रेडियंट डिसेंट इंप्लीमेंट करने के लिए यूज़ करते हो। आप सिंपली उसी क्लास में पैरामीटर वैल्यूज़ चेंज करके momentum और NAG को इम्प्लीमेंट कर सकते हो। सो, अगर आपको एस जी डी इम्प्लीमेंट करना है तो आपको बस ये जो दो पैरामीटर्स हैं, momentum इसका वैल्यू आपको ज़ीरो रखना पड़ेगा और जो नेस्टेरोव है उसका वैल्यू आपको फॉल्स रखना पड़ेगा। ठीक है, अगर आपको S G D with momentum करना है तो आप क्या करोगे, आप momentum को एक वैल्यू दे दोगे जो आपका डी के फैक्टर होगा, पॉइंट नाइन दे दिया या पॉइंट फाइव दे दिया, और नेस्टेरोव को फॉल्स ही रखोगे तो फिर ये momentum अप्लाई हो जाएगा। और अगर आपको NAG इंप्लीमेंट करना है तो फिर आपको momentum को भी एक वैल्यू देना पड़ेगा
और आपको नेस्टेरोव को ट्रू करना पड़ेगा। That's it. यही तीन तरीकों से आप तीन अलग ऑप्टिमाइजर्स इंप्लीमेंट कर सकते हो केरास के अंदर। बहुत ही सिंपल है। So that was the video guys. I hope आपको पूरा इंट्यूशन समझ में आया और आप शायद उसको केरास में इंप्लीमेंट भी कर पाओगे। अगर आपको वीडियो पसंद आया तो प्लीज़ लाइक करना, और अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो please do subscribe. Okay, that's it from my side. Thanks for watching. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। बाय।